Welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाला हूँ एक ऐसी case study के बारे में, लेकिन उससे पहले मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि हम में से ऐसे कितने लोग हैं जो ये बहाने बनाते हैं, ये एक्सक्यूज़ेस देते हैं कि उनके पास में ये फैसिलिटी नहीं है, ये सुविधा नहीं है, ये इंटरनेट नहीं था, उनके पास में फंडिंग नहीं थी, प्रॉपर टीम नहीं थी, इस वजह से वो अपना business आगे नहीं ले जा पाए, वो स्टडीज़ में आगे नहीं जा पाए। ऐसे हम हर रोज़ इस तरह की चीज़ें, ऐसे एक्सक्यूज़ेस हम अपनी लाइफस्टाइल में इन्वॉल्व कर लेते हैं जिसकी वजह से हम सक्सेसफुल नहीं हो पाते हैं। आज मैं जो case study आपको बताने जाने वाला हूँ वो बहुत ही अमेजिंग स्टोरी है और किस तरह से एक इंसान ने अपने संघर्षों को धता बताते हुए अमेजिंग बहुत बड़ी company खड़ी की। Let us begin with the story. आज मैं बात करने वाला हूँ Srikanth bolla की। Srikanth bolla आंध्र प्रदेश के एक छोटे से गांव में पैदा हुए। ये जन्म से ही ब्लाइंड थे। ये बहुत ही दुख वाली बात थी उनके फैमिली के लिए। जिस टाइम पे जिस गांव में वो रहा करते थे, गांव वालों ने उन, उनके पेरेंट्स को ये सजेशन दिया कि आप श्रीकांत को मार क्यों नहीं देते, क्योंकि वो अंधे थे। इस चीज़ को सुनकर उनके पेरेंट्स को बहुत दुख हुआ, लेकिन उन्होंने ऐसा किया नहीं और उन्होंने अपने बच्चे को पाला पोसा और बड़ा किया। उन्होंने प्रतिभा को देखा Srikanth bolla की, और Srikanth bolla पढ़ने में बहुत ही अच्छे स्टूडेंट थे। एट्थ और टेंथ में उन्होंने अपनी क्लास में टॉप किया। उसके बाद में जब इलेवेंथ में जब उन्होंने सब्जेक्ट चूज़ किया साइंस एंड मैथ्स, तो जो बोर्ड था आंध्र प्रदेश का, स्टेट बोर्ड ने उन्हें इलेवेंथ और ट्वेल्थ का एग्ज़ाम देने से, एंट्री देने से मना कर दिया, क्योंकि बोर्ड रेडी नहीं था इस चीज़ के लिए कि एक ऐसे स्टूडेंट को वो एग्ज़ाम दिलाए जो ब्लाइंड हो। लेकिन Srikanth bolla यहाँ पे नहीं रुके, उन्होंने चैलेंज किया इस डिसीजन को और उन्होंने जीत हासिल की। आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कहने वाला हूँ। अपने डिसीजन पे वो रुके नहीं, उन्होंने चैलेंज किया जो डिसीजन उनके अगेंस्ट किया। इसी तरह से क्या आपकी लाइफ में भी ऐसा कोई चैलेंज आया है जिसे आप चैलेंज कर सकें और उसके ऊपर जीत हासिल कर सकें? इसके आगे की स्टोरी नरेट करता हूँ मैं आपको। जब उन्होंने ये जीत हासिल कर ली और उन्होंने साइंस और मैथ्स में ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दिया, उन्होंने अट्ठानवे परसेंट स्कोर किया। क्या आप इमेजिन कर सकते हैं एक इंसान जिसके साथ में इतनी सारी प्रॉब्लम हो, जो ब्लाइंड हो, जिसे स्टेट ने एग्ज़ाम देने से मना कर दिया हो, जिसने कोर्ट केस फाइल किया हो और वो जीत करके उसने वो एग्ज़ाम दिया और वो टॉप किया। क्या आप इमेजिन कर सकते हैं कि आपकी कोई भी प्रॉब्लम इस तरह से और जिसे आप ऐसे जीत सकते हैं इस पॉजिटिविटी के साथ में, इस motivation के साथ में? चलिए इससे भी आगे की स्टोरी मैं बताता हूँ। इसके बाद में जो हुआ उससे ये बहुत ही ज़्यादा दुखद था उनके साथ में, क्योंकि वो एक आई I T के स्टूडेंट बनना चाहते थे। उन्होंने एग्ज़ाम फॉर्म भरा, लेकिन आई I T ने एग्ज़ाम देने से उन्हें मना कर दिया। लेकिन श्रीकांत ने सोचा जब आई I T मुझे नहीं चाहता तो मैं आई I T को नहीं चाहता, और उन्होंने विदेशी यूनिवर्सिटीज़ में अपनी एप्लीकेशन लगाई। और आपको बताना चाहूँगा फोर यूनिवर्सिटीज़ में उनका सिलेक्शन हुआ, जिसमें से एम I T, Stanford और दो दूसरी प्रतिष्ठित यूनिवर्सिटीज़ थी जिन्होंने उन्हें ऑफ़र भेजा कि वो उन्हें ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन Srikanth bolla ने चूज़ किया एम I T को। एम I T में जाने के बाद उन्होंने अपनी वहाँ से स्टडीज़ जो है कंप्लीट की। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात ये थी कि एम I T बहुत ज़्यादा उत्साहित था उनको लेकर के, और वो इसलिए उत्साहित था क्योंकि Srikanth bolla उनके लिए पहले इंटरनेशनल ब्लाइंड स्टूडेंट थे और वो बहुत ज़्यादा प्राउड थे इस चीज़ को लेकर कि उनके पास में एक ऐसा स्टूडेंट है जो बहुत ही प्रतिभाशाली है और बहुत ही टैलेंटेड है और उनके यहाँ पे वो पढ़ रहा है। लेकिन आप देख सकते हैं कि अपनी जो एजुकेशन सिचुएशन थी, जो एजुकेशन की जो व्यवस्था है, उसने उन्हें नकार दिया, लेकिन एक विदेशी यूनिवर्सिटी ने उन्हें एक्सेप्ट किया। ये वहाँ से उन्होंने जब अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर ली, उसके बाद में वो वापस स्टेट लौटे। आंध्र प्रदेश में आने के बाद उन्होंने समन्वयी एक N G O, non profitable organisation start किया और अपने ही जैसे स्टूडेंट जो डिसेबल थे, जो ब्लाइंड हैं या फिर उन्हें कोई भी किसी और तरह की डिसेबिलिटी थी, उन्होंने उन्हें पढ़ाना स्टार्ट किया अपने एन जी ओ के थ्रू और ब्रेल लिपि के थ्रू। उन्होंने उन तीन हज़ार से ज़्यादा बच्चे आज वो दे चुके हैं स्टेट को, जो सक्सेसफुली वर्क कर रहे हैं डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन पे और बहुत ही अच्छे पदों पे काम कर रहे हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ, Srikanth bolla यहीं पर नहीं रुके। उन्होंने अपनी शिक्षा व्यवस्था, दकियानुसी समाज और अपनी डिसेबिलिटी को धता बताते हुए और उसको अंगूठा दिखाते हुए उन्होंने एक ऐसी company का निर्माण किया जिसका नाम था बोलांत इंडस्ट्रीज प्राइवेट लिमिटेड। वो company आज की तारीख में पचास करोड़ रुपए का turnover है जिसका ईयरली। आप सोचिए, जिस एक इंसान जो इतना डिसेबल हो, जिसे दिखाई नहीं देता हो, उसने इतनी बड़ी company स्टार्ट कर दी। आप किस चीज़ का वेट कर रहे हैं? आपके पास क्या एक्सक्यूज़ है आप देने के लिए? क्या आपका इंटरनेट आपका काम नहीं कर रहा, ये एक आपका एक्सक्यूज़ है? क्या आपका लैपटॉप, आपके पास में लैपटॉप नहीं है या कोई बुक नहीं है, उस वजह से आप अपना काम नहीं कर पा रहे, स्टडीज़ नहीं कर पा रहे? ये चीज़ें गलत हैं। आपको अपना माध्यम खुद बनाना होगा, आपको अपनी चीज़ें खुद तैयार करनी होगी। मुझे एक शायरी याद आती है जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है इस मौके पे बोलना, कि सीढ़ियाँ उन्हें मुबारक हो जिन्हें छत तक जाना हो, सीढ़ियाँ उन्हें मुबारक हो जिन्हें छत तक जाना हो, मेरी मंजिल है आसमान, रास्ता मुझे खुद बनाना है। तो आपको आपका रास्ता खुद बनाना है। आप में वो पॉजिटिविटी, वो पोटेंशियल, वो जील होनी चाहिए जीतने की। जैसे एक Srikanth bolla ने अपनी डिसेबिलिटी को आगे नहीं आने दिया कभी भी, और ये बता दिया उन्होंने कि वो क्या चीज़ है, और अगर किसी प्रतिभा को मौका दिया जाए तो वो किस लेवल पे पहुंच सकती है। उनकी company, उनका समन्वयी जो एन जी ओ है और उनका जो एटीट्यूड है वो इतना पॉजिटिव था कि मैं उनकी स्टोरीज़ को लेकर के मैं बहुत पॉजिटिव फील करता हूँ, क्योंकि Srikanth bolla ने जब बोला तो ऐसा बोला कि पूरी दुनिया ने सुना। तो आप भी कुछ ऐसा कीजिए, अपने आप को कभी भी डिमोटिवेट मत होने दीजिए। किसी भी चीज़ की वजह से आप ये मत सोचिए कि आपके पास आप success नहीं हो सकते क्योंकि आपके पास में वो चीज़ नहीं है। ये एक एक्सक्यूज़ है। आप कुछ कीजिए, आप खुद के पास में जो अवेलेबल रिसोर्स हैं उनसे आप कुछ प्रिपेयर कीजिए, जो प्रोडक्ट है आपका उस पर आप ट्रस्ट कीजिए, आप उसे लेकर के मार्केट में जाइए, पूरे विश्वास के साथ में आप उसे प्रस्तुत कीजिए, यही आपकी जीत होगी और ऐसे ही मिलेगी आपको success जब आप रखेंगे अपने आप में विश्वास। अगर आपको आज की स्टोरी अच्छी लगी हो, आपको motivation मिला हो इस स्टोरी से, तो प्लीज़ मेरा चैनल फॉलो कीजिए, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको इस तरह की पॉजिटिव और motivational stories मिलती रहें टाइमली। Thank you.